हेलो गाइस, तो यहाँ पे देखिएगा ये है हमारा HP का gaming keyboard K500F। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो इसकी बैकलाइट ऑन है, लेकिन ये बैकलाइट ऑन कैसे करते हैं ये बहुत से लोगों को पता नहीं होता है। अब इसकी बैकलाइट ऑन करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपको ये वाला बटन प्रेस करना है। कौन सा? ये एफ एन बटन है, एफ एन। उसके साथ में आपको ये वाला बटन प्रेस करना है, ठीक है। अब देखिए मैं यहाँ पे कोशिश करता हूँ यहाँ से, लेकिन मेरा उंगली वहाँ तक नहीं जा रहा है, तो मैं क्या करता हूँ ना, इसे ओ हो हो मेरा मोबाइल नीचे गिर गया था, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, उठा लिया है उसे। तो ये वाला बटन प्रेस करना है, ये वन वाला, ओके। एंड उसके बाद में फंक्शन की, तो ये फंक्शन की प्रेस करते हैं एंड उसके साथ में ये वन, ये देखिए। अब देखिए इसका जो, ये देखिए अभी क्या कर रही है, धीरे से ऑन होता है एंड ऑफ होता है। वापस मैं इसे प्रेस करता हूँ तो ये कंटिन्यूसली देखो कैसे मूवमेंट करता है ना, बंद चालू बंद चालू बंद चालू ऐसे होता है। तो फंक्शन की प्रेस करना है एंड उसके बाद में आपको ये वन प्रेस करना है। तो यहाँ से आपको अलग अलग, अब देखिए अब मैंने जैसे फंक्शन की प्रेस किया और उसके बाद में ये बटन प्रेस किया तो ये कंटिन्यूसली अभी ऑन है। अभी आप पूछोगे कि इसका जो ब्राइटनेस या फिर वो कम है तो वो कैसे करना है, तो page up and page down से होता है क्या नहीं होता है, तो यहाँ से नहीं होता है, तो उसके लिए आपको फंक्शन प्रेस करना पड़ेगा। उसके बाद में ये देखिए जैसे मैं इसे नीचे की ओर खींच रहा हूँ तो ये देखिए ये जो ब्राइटनेस है वो कम हो रहा है इसका, एंड ये अभी ऑफ हो चुका है। अभी इसे मुझे ऑन करना है तो मुझे क्या करना है, फंक्शन की प्रेस करके अपर साइड वाला बटन इसे प्रेस करना है, two three one two three one two three. तीन मोड इसके अंदर आपको मिलते हैं ऊपर जाने के लिए, तीन मोड मिलते हैं नीचे आने के लिए, सिंपल है। अब मुझे अगर इसका मोड चेंज करना है तो मुझे वापस क्या करना पड़ेगा, फंक्शन की वन पे क्लिक करना है, ठीक है। अब देखिए मोड चेंज हो रहा है, धीरे धीरे नीचे धीरे धीरे ऊपर, मतलब स्लो फास्ट स्लो फास्ट ऐसे हो रहा है। तो अभी क्या इसके अंदर हम यहाँ पे इसे कंट्रोल कर सकते हैं, तो डेफिनेटली नो। वन टू थ्री, यहाँ से मुझे कुछ इसका लॉजिक समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि वो automatically up down up down होता रहेगा। तो इसके बाद में ये थर्ड इसका मोड आ जाता है, थर्ड मोड। अब देखिए ऑटोमेटिकली ब्लिंकिंग कर रहा है, तो इस केस में तो मुझे नहीं लगता कि ये कुछ यहाँ पे काम कर पाएगा। फिर भी मैं एक बार ट्राई करके देख लेता हूँ। नहीं गाइस, तो इसको अगर काम करना है तो इसके लिए आपको जो मोड चाहिए वो स्टेबल मोड चाहिए, मतलब कि ये वाला मोड, तब जा करके आप इसके अंदर जो है इसके ब्राइटनेस को कम ज़्यादा मूव कर सकते हो, है ना। तो इस तरीके से ये है एचपी का गेमिंग कीबोर्ड, जो आप अच्छी तरीके से इसे यूज़ कर सकते हो। किस तरीके से इसके पूरे फंक्शंस होते हैं, वो कैसे क्लिक करना होता है, क्या करना होता है, किस तरीके से आपको इसका लाइटनिंग जो है वो एडजस्ट करना है, वो भी मैंने अभी आपको बता दिया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और इसके बारे में अगर आपको और भी डिटेल में जानना है तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हो। अगर आपको इसे परचेस करना है तो इसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन वाले सेक्शन में आपको इस कीबोर्ड का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से परचेसिंग कर सकते हो।